विद्यार्थियों, आज हम नौवीं कक्षा के हिंदी की पाठ्य पुस्तक स्पर्श भाग एक से Ek Phool की चाह नामक कविता का तीसरा भाग पढ़ेंगे। इस कविता के कवि सियाराम शरण गुप्त जी हैं। आगे बढ़ने से पहले आइए एक बार पिछले पढ़े हुए भाग को भी दोहरा लेते हैं। अभी तक हमने पढ़ा कि गांव में महामारी भयंकर रूप से फैली हुई थी। ऐसे में सुखिया का पिता बहुत डरा हुआ था। उसे इस बात का डर था कि कहीं उसके छोटे से बच्चे इस बीमारी की चपेट में ना आ जाए। और एक दिन पिता का यही डर सच में बदल गया। उसने पाया कि उसकी बेटी ज्वर, ज्वर से पीड़ित थी। उसने अपनी बेटी को ज्वर से पीड़ित पाया। पिता के सामने निराशा ही निराशा थी। ऐसे में बेटी ने अपने पिता के सामने अपनी इच्छा जाहिर की कि उसे माँ के प्रसाद का एक फूल चाहिए। पिता अपनी बेटी की इस इच्छा को पूरा करना चाहता था। इसके लिए वह मंदिर में गया। आगे क्या होता है, आइए आगे पढ़ेंगे। मेरे दीप फूल लेकर वे अम्बा को अर्पित करके दिया पुजारी ने प्रसाद जब आगे को अंजलि भर के। भूल गया उसका लेना झट परम लाभ सा पाकर मैं सोचा बेटी को माँ के ये पुण्य पुष्प दूं जाकर मैं। पिता अपने साथ जब मन, पिता जब मंदिर में गया तो अपने साथ कुछ दीपक और फूल भी लेकर गया और वहाँ जाकर उसने मंदिर में वे दीपक और फूल देवी माँ को अर्पित कर दिए। अम्बा का अर्थ होता है देवी माँ, अर्पित करना भेंट चढ़ाना। उसने वे दीप और फूल अम्बा माँ को यानी कि देवी माँ को अर्पित कर दिए और बदले में उसे पूजा का फूल भी मिल गया। उस फूल को पाकर वह इतना प्रसन्न हो गया कि दिया पुजारी ने प्रसाद जब आगे को अंजलि भर के, जब पुजारी ने उसको दोनों हाथों में प्रसाद भर के देना चाहा तो वह उसे लेना भी भूल गया, क्योंकि उसे वह फूल ही जो है ईश्वर की कृपा लग रहा था और वह जल्दी से उस फूल को अपनी बेटी को देना चाहता था। उसने सोचा कि बेटी को माँ के ये पुण्य पुष्प दूं जाकर मैं। उसने सोचा कि अपनी बेटी को मैं देवी माँ का यह पुण्य पुष्प जाकर दे दूं जिससे कि वह स्वस्थ हो जाए। सिंहपोर तक भी आंगन से नहीं पहुंचने में पाया। सहसा यह सुन पड़ा कि कैसे यह अछूत भीतर आया। पकड़ो देखो भाग ना जावे, बना धूर्त यह है कैसा। साफ स्वच्छ परिधान किए हैं भले मनुष्यों की जैसा। सिंहपोर तक भी आंगन से नहीं पहुंचने में पाया। सिंहपोर कहते हैं मंदिर का मुख्य द्वार। वह वह पुष्प लेकर, माँ का प्रसाद लेकर अभी माँ के मतलब के मंदिर के आंगन से उस मंदिर के प्रवेश द्वार तक भी नहीं पहुंचा था।
मतलब थोड़ी सी ही दूरी पर वह पहुँचा था कि सहसा उसे सुन पड़ा, उसे कुछ सुनाई दिया। क्या सुनाई दिया? कि कैसे यह अछूत भीतर आया। अछूत का अर्थ होता है क्षुद्र जाति का, नीच जाति का, कि यह अछूत, यह क्षुद्र कैसे भीतर आ गया। पकड़ो देखो भाग न जावे। जो माता के भक्त वहाँ खड़े थे उन्होंने क्या कहा कि इसे पकड़ लो, इससे पहले कि ये भाग जाए इसे पकड़ लो। बना बना धूर्त यह है कैसा, यह कितना धूर्त है, मतलब कि कितना छली है ये। साफ स्वच्छ परिधान किए है कि है तो ये अछूत, लेकिन इसने साफ और स्वच्छ परिधान मतलब वस्त्र, साफ और स्वच्छ वस्त्र धारण किए हैं और यह भले मनुष्यों के जैसा, मतलब कि भले मनुष्यों के जैसा ही दिखाई दे रहा है। यह कितना छली है, इसे जो है पकड़ लो। शब्दों के अर्थ जान लेंगे। अम्बा, अम्बा का अर्थ होता है देवी माँ। अर्पित भेंट चढ़ाना। अंजलि दोनों हाथों का संपुट। परम लाभ परमात्मा की कृपा। सिंहपौर मंदिर का मुख्य द्वार। सिंहपौर का अर्थ होता है मंदिर का मुख्य द्वार। सहसा, सहसा का अर्थ है अचानक। धूर्त, धूर्त का अर्थ होता है छली। परिधान, परिधान मतलब वस्त्र। पापी ने मंदिर में घुसकर किया अनर्थ बड़ा भारी, कलुषित कर दी मंदिर की चिरकालिक शुचिता सारी। ए क्या मेरा कलुष भरा है देवी की गरिमा से भी, किस किसी बात में हूँ मैं आगे माता की महिमा के भी। देवी के भक्तों ने क्या कहा? देवी के भक्तों ने कहा कि पापी ने मंदिर में घुसकर किया अनर्थ बड़ा भारी, कि इस पापी ने मंदिर में घुसकर, मंदिर में आकर बहुत बड़ा अनर्थ किया है। अनर्थ करना पाप करना, कि इस पापी ने मंदिर में घुसकर बहुत बड़ा पाप किया है। कलुषित कर दी है मंदिर की चिरकालिक शुचिता सारी। जो मंदिर की बहुत देर से, चिरकालिक होता है बहुत देर से, शुचिता पवित्रता, ठीक है, जो मंदिर की बहुत देर से शुचिता बनी हुई थी, जो पवित्रता बनी हुई थी, वह इसने कैसी कर दी है, कलुषित कर दी है। कलुषित करना मतलब कि अपवित्र करना, कि मंदिर की जो शुचिता, शुचिता मतलब पवित्रता बनी हुई थी, वह इस पापी ने मंदिर में घुसकर क्या कर दी है, अपवित्र कर दी है। आगे वो क्या कहता है, ए क्या मेरा कलुष बड़ा है देवी की गरिमा से भी, किसी बात में हूँ मैं आगे माता की महिमा के भी। तो आगे सुखिया का पता, पिता कहता है कि उसने सोचा कि ऐसा कैसे हो सकता था, कि माता की महिमा के आगे उसकी अशुद्धता जो है अधिक भारी हो। ऐसा कैसे हो सकता था? उसके कहने का मतलब यह था कि जब माता ने ही हम सभी को बनाया है तो उसके मंदिर में आने से मंदिर की पवित्रता कैसे अपवित्र हो सकती है, कैसे अशुद्ध हो सकती है? माँ के भक्त हुए तुम कैसे, करके यह विचार खोटा, माँ के सम्मुख ही माँ का तुम गौरव करते हो छोटा। कुछ ना सुना भक्तों ने झट से मुझे घेर कर पकड़ लिया, मार मार कर मुक्के घूंसे धमसे नीचे गिरा दिया। आगे सुखिया का पिता कहता है कि माँ के भक्त हुए तुम कैसे, करके यह विचार खोटा, तुम ऐसा खोटा विचार लाकर माता के भक्त कैसे बने रह सकते हो? नहीं बने रह सकते, क्योंकि जो तुम्हारे मन में विचार आ रहे हैं वो खोटे हैं। कवि कहते हैं कि सुखिया के पिता ने भक्तों से कहा कि उसके मंदिर में आने से मंदिर अशुद्ध हो गया है। इस तरह का घटिया विचार यदि तुम करते हो तो तुम्हारे मन में है तो तुम माता के भक्त हो ही नहीं सकते। यदि वे लोग उसकी अशुद्धता को माता की महिमा से भी ऊंचा मानते हैं तो वे माता के सामने ही माता को नीचा दिखा रहे हैं। उसकी अशुद्धता उसकी अशुद्धता माता की महिमा से अधिक नहीं है। वो भी मंदिर में माता के दर्शन के लिए आ सकता है और उसका प्रसाद भी पा सकता है। लेकिन कुछ ना सुना भक्तों ने, देवी के भक्तों ने उसकी कोई भी बात नहीं सुनी। झट से मुझे घेर कर पकड़ लिया। जल्दी से उन्होंने उसे घेर लिया और पकड़ लिया। मार मार कर मुक्के घूसे, उसे बहुत मारा, मुक्के मारे, उसे घूसे मारे और नीचे जमीन पर गिरा दिया। अनर्थ, अनर्थ का होता अर्थ होता है पाप, कलुषित, अपवित्र, चिरकालिक, लंबे समय से बनाई हुई, शुचिता, पवित्रता, सम्मुख, सामने, गौरव, महानता। मेरे हाथों से प्रसाद भी बिखर गया हाँ सबका सब, हाय अभागी बेटी तुझ तक कैसे पहुँच सके यह अब। न्यायालय ले गए मुझे वे, सात दिवस का दंड विधान, मुझको हुआ हुआ था मुझसे देवी का महान अपमान। जब देवी माँ के भक्तों ने उसे पकड़ा, उसे नीचे गिराया, उसे मुक्के मारे, घूंसे मारे, तो जो उसके हाथों में प्रसाद था वह प्रसाद भी बिखर गया। सारा प्रसाद नीचे जमीन पर बिखर गया। हाय अभागी बेटी तुझ तक कैसे पहुँच सके यह अब। अब वह अपनी बेटी को बोल रहे हैं कि तुम कितनी भाग्यहीन हो कि प्रसाद पाकर भी मैं तुम्हारे तक नहीं ला सका। यह प्रसाद तुम तक कैसे लाऊं, नहीं पहुँच, नहीं मैं ला सकता, क्योंकि वहाँ पर जो माता के भक्त थे उन्होंने उसे मार मारा था और उसे नीचे गिरा रखा था।
तो वह अपनी बेटी को उस समय में क्या कहता है कि तुम कितनी भाग्यहीन हो कि मैं माता का यह प्रसाद पाकर भी तुम तक नहीं पहुंचा सका। न्यायालय ले गए मुझे वे सात दिवस का दंड विधान, मुझको हुआ हुआ था मुझसे देवी माँ का महान अपमान। अब जो देवी माँ के भक्त थे उन्होंने उसकी एक भी ना सुनी और वे उसे पकड़कर न्यायालय ले गए। सात दिवस का दंड विधान और वहाँ पर उसे न्यायालय में उसे सात दिन का दंड विधान, दंड का जो है विधान मतलब कि उसकी व्यवस्था की गई। वहाँ उसे सात दिन का दंड सुनाया गया, मतलब कि उसके कारावास, उसे सात दिन के कारावास की सजा मिली। मुझको हुआ, उसे जो है सात दिन का कारावास का कारावास की सजा मिली। क्यों मिली? हुआ था मुझसे देवी माँ का महान अपमान, क्योंकि उससे देवी माँ का अपमान हुआ था, इसके लिए उसे सात दिन का कारावास मिला। शब्दों के अर्थ है अभागी, अभागी का अर्थ होता है भाग्यहीन। दंड विधान, दंड की व्यवस्था। दिवस, दिवस का अर्थ होता है दिन। तो विद्यार्थियों, आज जो हमने पढ़ा, उम्मीद करती हूँ आपको समझ में आया होगा। आज हमने क्या पढ़ा? आज हमने पढ़ा कि देवी माँ की पूजा के फूल लेकर सुखिया का पिता प्रसन्न हो गया। जब उसे वहाँ पूजा के फूल मिले तो वह प्रसन्न हो गया। उसने सोचा कि वह जल्दी से घर जाकर अपनी बेटी को माँ की पूजा के ये फूल दे देगा और उसकी बेटी एकदम ठीक हो जाएगी। जैसे ही वह प्रसाद लेकर घर की तरफ जाने लगा तो भक्तों ने उसे घेर लिया, उसे पकड़ लिया और उसे मारा पीटा। उन्होंने उसे छली कहा, धूर्त कहा और उसका अपमान किया। देवी के भक्तों ने उसे कहा कि उसके मंदिर में आने से लंबे समय से जो उसकी शुचिता बनी हुई थी, जो उसकी पवित्रता बनी हुई थी, वह नष्ट हो गई। जब सुखिया के पिता ने अपनी सफाई में कुछ कहना चाहा तो उन्होंने उसे मुक्के और घूंसे भी मारे और जिससे कि जो प्रसाद था वो वहीं का वहीं गिर गया, उसकी बेटी तक नहीं पहुंच सका। और उसे माता के भक्त पकड़कर कहाँ ले गए? न्यायालय में ले गए और वहाँ पर उसे सात दिन के कारावास की सज़ा सुनाई गई। धन्यवाद बच्चों।